हौलिबुट फिल्मों की कई इमारतें हमें अविश्वष्णिय लगती हैं और हम सोचते हैं कि वास्ताम में ऐसी इमारतें नहीं होती होंगी यह सब बस कम्प्यूटर ग्राफिक्स का ही कमाल है लेकिन दुबई के लोगों के लिए हौलिबुट फिल्मों की इमारतों वाले यह द्रश्य बड़े ही साधारन से लगते हैं जिने वो अपनी रोज मर्रा की जिंदगी में देखते रहते हैं बाकी दुबई में कई ऐसी चीजे हैं जिनके बारे में दूसरी जगाओ के लोग सुनेंगे तो शायद उन पर आसानी से विश्वास नहीं कर पाएंगे तो आज हम आपको दुबई के कुछ ऐसे ही मज़ेदार फैक्ट के वारे में रूबरू कराएंगे जो बिलकुल आश्चर्य जनक हैं दुबई के इन टावर्स की पिक्चर नीचे से ली गई है यह द्रश देखने में बड़ा ही अविश्वसनिया लगता है और यह फोटो दुबई के इस जगह की उपर से ली गई है पहली नजर में देखने में इस पर यकीन नहीं होता मानो कंप्यूटर ग्राफिक का ही कमाल हो लेकिन यह पिक्चर ओरिजिनल है दुनिया के हर देशों में आपको कारों के शौकिन मिल जाएंगे लेकिन दुबई एक ऐसा देश है जहां अपर लगजरी कारों के शौकिन कुछ जादा ही है जैसा कि आप देख सकते हैं यह एक जीप की फोटो है जो कि किंग साइज में है आप इस तरह की जीप भारत में देखी नहीं सकते दुबई इतना डबल अप होने के बाद भी यहां पर भी ट्रैफिक की प्रॉब्लम हो ज प्रोलिंग करती है तो वह साधारन कार के द्वारा नहीं बलकि पैंटले फरारी एंड लेंबॉर्गनी जैसी गाडियों के साथ ही करती है सोना यानि गोल्ड दुनिया में किसे पसंद नहीं है सभी लोग गोल्ड को पसंद करते हैं लेकिन दुबई इस मामले में नंबर ब ही शौक है वह पैट डॉक की जगा टाइगर को पालते हैं और जिन लोगों को टाइगर जादा खतरनाक नहीं लगता वो लोग बाग को पालते हैं अब तो आप समझी गए होगे कि ये कितना अजीव और खतरनाक शौक है चलिए अगले फैक्ट की बात करते हैं जिन लोगो के होटेल्स के बारे में सुना है यहां आपको होटेल के रूम में दिवारों की जगा एक्क्योरम लगे मिलेंगे जो होटल रूम की खुपसूरती को और जादा निखारते हैं और यह द्रश्य तो आपने फिल्मों में या टीवी में देखा ही होगा इस द्रश्य को देखत हो लंडन पैरेस यूरोप गूमने का लेकिन यह जगा आप देखोगे तो शायद आप अपने ड्रीम को चेंज कर दें और बुर्ज खलीपा की शेर जरूर करेंगे क्योंकि यह बिल्डिंग इंसानी कला का बाकई एक बेजूर नमूना है क्या आप यकीन करोगे बुर्ज खलीपा जिस जगा पर बना हुआ है आज यहाँ पर शांदार बिल्डिंग्स टावर्स हैं लेकिन जब यह विक्सित नहीं हुआ था तो बहुत समय पहले यहाँ पर केवल रेत का ही मैदान था और अब देखने में लगत है कि मानो यह शुरू से ही खुबसूरत जगार रही होगी वाकई तारीफ करनी होगी इनसान के आर्किडेक्चर की तो दोस्तो आज के लिए इतना ही मैं उमीद करता हूँ आपको दुबई के यह फैक्ट्स पसंद आए होंगे अगर आये हैं तो वीडियो को लाइक करें औ और जादा स्यादा शेयर करें और साथी अगर आप यह वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो हमारे चांग को सब्सक्राइब करना ना भूलें मैं हर तरह की जानकारी आप तक लाता रहता हूँ तो मिलते हैं अगले अपडेट में तब तक के लिए नमस्कार